नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा सात के science से यूनिट फर्स्ट food पढ़ेंगे। यूनिट फर्स्ट food में फर्स्ट चैप्टर आपका Nutrition in plant है। इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आप क्या क्या आप जो है सीख पाओगे, आप Nutrition के बारे में जान पाओगे। उसके दो टाइप है, कौन कौन से हैं, ऑटोट्रोपिक Nutrition और हेटरोट्रोपिक Nutrition. फिर उसके बाद हम देखेंगे replenishment of nutrients in the soil. Soil के अंदर जो है nutrients की रेप्लेनिशमेंट किस प्रकार होती है, ठीक है। सबसे पहले हम जान लेते हैं, हमने पिछले कक्षा में पढ़ा है कि थिंग्स को दो चीज़ दो भागों में बांटा गया। एक तो होती है आपकी लिविंग थिंग्स, दूसरी होती है नॉन लिविंग लिविंग्स। जैसे कि आप इस चित्र में देखकर आप बता सकते हैं कौन सी जो है लिविंग थिंग्स है और कौन सी जो है नॉन लिविंग थिंग्स है, क्या आप बता सकते हैं? जैसे यहाँ पर सोइल है, ये सोइल है, सोइल क्या है, नॉन लिविंग है। बेंच है, ये भी क्या है, नॉन लिविंग है। जबकि आपका यहाँ पर जो प्लांट है और जो ये चिल्ड्रन हैं, ठीक है, ये या फिर बर्ड्स हैं, ये सारे के सारे क्या है यहाँ पर जो है वो लिविंग थिंग्स है। अच्छा, कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है, लिविंग थिंग्स और जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं that, that have some basic characteristics जो कि डिफ्रेंशिएट करती हैं उनको फ्रॉम नॉन लिविंग थिंग्स से। वो कैरेक्टरिस्टिक्स कौन कौन सी है? Uh, some of the life characteristics are nutrition, nutrition, respiration, growth, response to stimuli. They response to stimuli. Nutrition क्या होता है हम यहाँ पर आज देखेंगे। इसके बाद रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन मीन्स, uh, ब्रीदिंग आता है इनके, इसके, इसमें इंक्लूड होता है। ग्रोथ, ग्रोथ करना, जस्ट लाइक प्लांट्स हैं ग्रोथ करते हैं, ऑर्गेनिज्म है they growth. Response to stimuli, stimuli means, uh, they respond to the stimulus. कोई भी एक्सटर्नल जो इफेक्ट है, ठीक है, उसके प्रति जो है रिस्पॉन्स करना ही क्या कहलाता है, रिस्पॉन्स टू स्टिमुलाई कहलाता है। इसके बाद, अ, जो आपके पास क्या है, एक पिक्चर है यहाँ पर बच्चों, ठीक है, इसमें से circle any five life characteristics displayed by living things in the picture below and name them. ठीक है, आपको ये बताना है, ठीक है। आप थोड़ी देर तक इसको पिक्चर को, अ, वीडियो को पॉज कीजिए और फिर उसमें जानने की कोशिश कीजिए कौन-कौन सी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, फाइव लाइफ कैरेक्टरिस्टिक्स इस पिक्चर से आप जो ढूंढ पाते हैं, जिसके आधार पर आप कह सकते हैं कि वह जो है केवल लिविंग थिंग्स में ही पॉसिबल है। अब पिक्चर को पॉज करने के बाद ओके आप देख पाएंगे कि यहाँ पर फर्स्ट जो, ठीक है, सबसे ज़्यादा जो, अ, दिख रहा है यहाँ पर जो है क्या है, बर्ड्स। बर्ड्स क्या कर रहे हैं, मोशन कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर दे आर फ्लाइंग, ठीक है, उड़ते हैं। अ, there is a children which is eating an apple and, uh, Childrens are jogging, they are jogging, uh, means they are moving from one place to another. Okay, there are green plants. Green plants are, are also included in the living things, and, uh, birds, uh, they are laying their eggs, and, uh, which shows, uh, their reproduction. Okay, and, uh, this is the girl which is doing a pranayam asana, uh, breathing means we can say this is the life characteristics, breathing, respiration or respiration. Uh, or okay, these are the all the characteristics, uh, by which we can say that, uh, हम ये कह सकते हैं कि जो है, uh, ये क्या है, सारे के सारे लिविंग थिंग्स में ही पॉसिबल है। अब उसके बाद in this chapter we will learn about nutrition in plant. Our main focus in this chapter will be on the nutrition in plants, कि प्लांट्स जो हैं, ठीक है, वो कैसे Nutrition प्राप्त करते हैं, and what does the term nutrition mean, और Nutrition का मीनिंग क्या है। आओ let us find out, आओ हम ये पता लगाएँ, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट पेज के ऊपर, nutrition. Okay, first of all, what is the definition of nutrition. Nutrition, nutrition means organisms need energy to live. सभी ऑर्गेनिज्म को जीवित रहने के लिए एनर्जी की आवश्यकता होती है और ग्रो करने के लिए। This energy is obtained from food, और यह एनर्जी, ठीक है, उन्हें कहाँ से प्राप्त होती है, food से प्राप्त होती है। The substance broken down by chemical processes in the body, जो सब्सटेंस हैं ब्रोकन डाउन हो जाते हैं केमिकल, अ, प्रोसेसेस के द्वारा in the body of an organism to give energy is called food. वह सब्सटेंस क्या कहलाता है, food कहलाता है। मीन्स food से हमें क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है। food से हमें क्या मिलेगी, एनर्जी, ठीक है। अब the processes by which food is taken in by the organism and use by its body is a called nutrition. अब वह प्रोसेस जिससे कि food जो अंदर लेके गए हम, ठीक है, taken in by the organism, organism के द्वारा food जो अंदर लिया जाएगा और उसको फिर यूज़ करना, ठीक है, food को यूज़ करना दोबारा दोबारा से, ठीक है, वह कहलाता है आपका क्या, क्या कहलाएगा, ठीक है, Nutrition कहलाता है। मीन्स सबसे पहले क्या, food को लिया, ठीक है, टेकन इन, ठीक है, ऑर्गेनिज्म के द्वारा, ठीक है, उसके बाद food is taken in, in ले लिया गया, ठीक है, अंदर, फिर उसका क्या करना है, यूज़ करना है, ठीक है, use to produce energy, energy के लिए, वह कहलाती है आपकी प्रोसेस क्या कहलाती है, ये होल प्रोसेस आपकी क्या कहलाएगी, Nutrition कहलाती है। क्या कहलाएगी, nutrition. Okay, now we move on to the next topic. There two main modes of nutrition, दो मेन मोड हैं Nutrition के, एक तो ऑटोट्रोफिक Nutrition है और दूसरा है हेटरोट्रोफिक Nutrition में, ठीक है। तो सबसे पहली जो हम, ठीक है, एक एक करके जो है एक एक Nutrition को हम पढ़ेंगे। सबसे पहले जो आपका क्या है, ऑटोट्रोफिक Nutrition है। ऑटोट्रोपिक Nutrition जैसे कि, ठीक है, नाम से ही यहाँ पर जो पता चल रहा है, ऑटोट्रोपिक जो है आपका दो वर्ड से मिलके बना हुआ है, एक तो ऑटो प्लस ट्रोफोस, ट्रोफिक बोले तो ट्रोफोस, ठीक है। ऑटो मीन्स, ऑटो का मीनिंग जो है होता है सेल्फ, स्वयं, ठीक है। Trophic means mode of nutrition, mode of nutrition, जो अपना खाना स्वयं बनाते हैं, ठीक है। स्वयं बनाते हैं मतलब green plants make their own food through a process called photosynthesis. All the green plants, जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं वो सारे के सारे खाना, ठीक है, भोजन जो है अपना स्वयं बनाते हैं एक प्रोसेस के जरिए से, कहते हैं photosynthesis कहते हैं, ठीक है। या फिर फोटो मीन्स क्या होता है यहाँ पर, लाइट होता है, ठीक है, synthesis to put it together, ठीक है। तो वह mode of Nutrition, ठीक है। अब यहाँ पर जो कंप्लीट जो डेफिनेशन बनती है, the mode of nutrition in which an organism makes its own food is called autotrophic nutrition. वो कहलाता है आपका ऑटोट्रोपिक Nutrition कहलाता है। Organism that follow the autotrophic mode of nutrition are called autotrophs. ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम क्या कहते हैं, autotrophes कहते हैं। क्या कहते हैं, autotrophes कहा जाता है, ठीक। ऑटो का मीन्स क्या होता है, सेल्फ होता है। ट्रोप मीन्स क्या होता है, Nutrition. जो सेल्फ Nutrition करे, जो अपना खाना स्वयं बनाए, उन्हें हम क्या कहते हैं, ऑटोट्रोपिक Nutrition कहते हैं, ठीक है। और ऐसे, ठीक है, जो ऑर्गेनिज्म है उन ऑर्गेनिज्म को कहता है autotrophes कहा जाता है, ठीक है। इसके यहाँ पर एक एक्टिविटी दी गई है जो कि ये दर्शाता है कि ग्रीन पार्ट्स जो होते हैं, ऐसे ग्रीन पार्ट्स जिनके अंदर यह क्लोरोफिल है, ठीक है। क्लोरोफिल जो नेसेसरी होता है, ज़रूरी होता है किसके लिए, photosynthesis के लिए। एक पिगमेंट रहेगा जो कि पत्तियों में ए, मिलता है, ठीक है। जहाँ कहीं भी ठीक है ग्रीन पार्ट्स हैं, ठीक है, प्लांट के, वहाँ पर ये मिलेगा। और plant which can photosynthesize. Material इसके लिए क्या चाहिए आपको, ठीक है, एक लीफ चाहिए जिसके दो कलर हों, ठीक, could be of hibiscus, hibiscus, hibiscus क्या होता है, गुड़हल का होता पौधा होता है, ठीक है। और कोलियस, ठीक है, ये भी एक प्रकार से कलरफुल जो फ्लावर रहेगा। बीकर है, बीकर स्टैंड है, बंसन बर्नर है, टेस्ट ट्यूब है, ठीक है, वाटर, अल्कोहल और आयोडीन सॉल्यूशन होता है। मेथड, मेथड सबसे पहले इसमें क्या करना है, बीकर लेना है, ठीक है, थ्री फोर्थ जो फुल ऑफ वाटर से उसको भर देंगे, ठीक है, किसी स्टैंड के ऊपर बॉईल करेंगे वाटर को। बॉईल करने के बाद जो लीफ को, ठीक है, इसके अंदर, ठीक है, हम रख देंगे दो मिनट के लिए और सॉफ्ट कर देंगे, ठीक है, लीफ को, जिससे कि लीफ क्या हो जाए, ठीक है, सॉफ्ट हो जाए। टेक द लीफ आउट, ठीक है, फिर उसके बाद हम क्या करें, टेस्ट ट्यूब में, ठीक है, put it in the test tube about three fourth full of alcohol, जो कि अल्कोहल से भरी हुई हो, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर दिखा रखा है, ठीक है, दूसरे वाले बीकर के अंदर, इसके अंदर जो है, ठीक है, अल्कोहल से भरी हुई हो। Place the test tube in a very hot water, ठीक है, फिर हॉट वाटर में हम इसको रख देंगे फॉर अबाउट टेन मिनट्स, लगभग दस मिनट के लिए। एज अल्कोहल वार्म अप, जैसे जैसे अल्कोहल, ठीक है, गर्म होगा, it will remove the chlorophyll from the leaf, chlorophyll को ये निकाल देंगे, ऐसे हटा देगा, and make it almost colourless. Take the leaf out, अब पत्ती को जो बाहर निकाल देंगे, and add four drops of iodine solution on its surface. फिर उसके बाद आयोडीन की दो चार बूंदे हम, ठीक है, इसके ऊपर जो डालेंगे, ठीक है, इस पत्ती के ऊपर। जैसे on adding the iodine solution, जैसे हम आयोडीन सॉल्यूशन इसके ऊपर डालते हैं, जो कलरलेस पोर्शन है वो क्या होता है, कोई चेंज नहीं शो करता। Whereas the green portion जो है, ठीक है, जबकि आपकी, ठीक है, ये हरे रंग की जो पत्ती थी, ठीक है, जब इसके ऊपर डालेंगे, ठीक है, ठीक है ना। तो हरे रंग की जब पत्ती होगी इसको ऊपर डालेंगे तो वो कलर चेंज हो जाती है, ठीक है, वो ब्लू से ब्लैक में चेंज हो जाती है, ठीक है, जबकि ये वाला चेंज नहीं होगा, यहाँ पर कोई चेंज नहीं आया, ठीक है। अब इससे हमें कंक्लूजन निकाला कि स्टार्च जो होता है प्रेजेंट होता है, ठीक है, only in the green area the leaf, दस green part of the leaves containing chlorophyll can photosynthesize and make food. आज के लिए बच्चों इतना ही, ठीक है। ऑटोट्रोफिक Nutrition के बारे में हमने पढ़ा केवल, ठीक है। तो ये जो आप, ठीक है, यहाँ पर जो है देख सकते हैं सभी को, बाकी का हम जो है नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे भाई।